Welcome to ASC Mastermind. आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ की political science की सेकंड बुक का चैप्टर फर्स्ट, ठीक है। और ये इस वीडियो का पार्ट फाइव है और इसमें हम ये चैप्टर कंप्लीट करवा रहे हैं, ठीक है। अगर आपने इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पे क्लिक करके part one two three four जो है देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ही ये वीडियो देखिए ताकि आपको हर चीज़ अच्छे से समझ में आए। वीडियो जो है कई बार कई पार्ट्स में बनाने पड़ते हैं, तो अब नेक्स्ट टाइम जो भी वीडियो आएगी वो एक से दो पार्ट में ही ख़त्म कर दिया जाएगा उसे, ठीक है। इस तरह से काफ़ी टाइम लगता है एक एक पार्ट बनाने में। तो नेक्स्ट टाइम जो भी वीडियो आएगा वो बिल्कुल शॉर्ट होगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा, और कम से कम पार्ट में होगा, एक से दो पार्ट में ही कंप्लीट करवा दिया जाएगा आपका, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए हमारे ASC Mastermind चैनल को ताकि आपके एग्ज़ाम की तैयारी और भी आसान हो जाए। इसमें हम पढ़ने वाले हैं हैदराबाद के विलय के बारे में, ठीक है। हमने पढ़ा था कि पाँच सौ पैंसठ देसी रियासतें थी, ठीक है, आज़ादी के समय, तो उसको जो है भारत में शामिल करना था, जिसमें से चार रियासतें बहुत ही मुश्किल था उनको शामिल करना भारत में, ठीक है। चार रियासतें ऐसी थी जिनको भारत में शामिल करना मुश्किल था, तो उसमें से दो रियासतें हैदराबाद और मणिपुर, ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है, कि किस तरह से हैदराबाद का भारत में विलय हुआ और किस तरह से मणिपुर रियासत का भारत में विलय हुआ, यानी उसको शामिल किया गया, ठीक है। तो शुरू करते हैं हैदराबाद से। तो देखिए, हैदराबाद बहुत बड़ी रियासत थी। हैदराबाद जो थी वो बहुत बड़ी रियासत थी, ठीक है। ये चारों तरफ से भारतीय सीमाओं से घिरा हुआ था। एक बार मैप में देखिए, ये जो है हैदराबाद की रियासत है, ठीक है, और इसके चारों तरफ आप देख सकते हैं ये जो क्या है कि भारत के बीचों बीच है। हैदराबाद रियासत जो है वो भारत के बीचों बीच है और इस हैदराबाद में राजा का शासन था, ठीक है, और आसपास क्या है, ये भारतीय सीमाओं से घिरा हुआ है, ठीक है। तो वही लाइन यहाँ पे है कि हैदराबाद बहुत बड़ी रियासत थी और ये चारों तरफ से भारतीय सीमाओं से घिरा हुआ था, ठीक है। उसके बाद देखिए कि हैदराबाद शासक को निज़ाम कहा जाता था, यानी कि हैदराबाद पर जिसका शासन था, जो शासन चलाता था, ठीक है, राज जो करता था, उस शासक को क्या कहते थे, निज़ाम, ठीक है, निज़ाम कहा जाता है, ठीक है, उनको। तो जो कि दुनिया के दौलतमंद लोगों में से एक था, यानी हैदराबाद के शासक को निज़ाम कहा जाता था और वो क्या था, दुनिया के दौलतमंद लोगों में से एक, ठीक है, यानी दौलतमंद लोग होते थे ये। उसके अलावा देखिए कि निज़ाम चाहता था, ठीक है, निज़ाम चाहता था कि हैदराबाद को आज़ाद रियासत का दर्जा दिया जाए, यानी कि ये जो है किसी में शामिल नहीं होना चाहता था, बल्कि ये आज़ाद रियासत रहना चाहता था ताकि वो हैदराबाद पर शासन कर सके, ठीक है। ये भारत में मिलना नहीं चाहता था, किसी में भी मिलना नहीं चाहता था, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है कि निज़ाम ने नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में अपने को यथास्थिति बहाल करने का समझौता किया। यह समझौता एक साल का था, ठीक है, यानी उन्नीस सौ सैंतालीस, नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या हुआ कि हमारे भारतीय सरकार से एक समझौता हुआ, ठीक है। तो उस समझौते के मुताबिक ये था यानी यथास्थिति बहाल का मतलब यह है कि ये समझौता एक साल का था और इसमें क्या था कि हैदराबाद के निज़ाम एक साल तक शासन करेंगे, ठीक है, और उसके बाद बताएंगे कि वो जो है क्या करना चाहते हैं आगे, ठीक है, यानी कि शामिल होना भी चाहते हैं या नहीं होना चाहते, वो एक साल बाद बताएंगे, ठीक है। तो ये समझौता एक साल का था, ठीक है। तो ये देखिए कि एक साल का समझौता करने के बाद जब वो शासन चला ही रहे थे, ठीक है, उसी एक साल में अपना शासन चला रहे थे, तब क्या हुआ कि महिलाएं, ठीक है, तेलंगाना इलाके के किसान और अन्य लोग निज़ाम के शासन के खिलाफ थे, ठीक है। यानी ये बहुत बड़ा आंदोलन किया क्योंकि वो चाहते नहीं थे कि निज़ाम जो है हम पर शासन करे, क्योंकि उनका शासन अच्छा नहीं था, ठीक है। तो उसी एक साल के दौरान क्या हुआ कि निज़ाम के खिलाफ आंदोलन भड़के, ठीक है, आंदोलन जो है होने लगा, ठीक है। अब देखिए कि कम्युनिस्ट पार्टी और हैदराबाद की कांग्रेस इस आंदोलन में लोगों के साथ हो गई, यानी कम्युनिस्ट पार्टी और हैदराबाद की जो कांग्रेस थी वो भी निज़ाम के खिलाफ हो गए और उसके खिलाफ आंदोलन करने लगे कि अपनी सत्ता खत्म करो, ठीक है। अब देखिए कि हैदराबाद के जितने भी लोग थे वो तो आंदोलन कर रहे थे निज़ाम के खिलाफ कि हमें नहीं चाहिए ऐसे शासक, ठीक है, ऐसा कह रहे थे। तो क्या हुआ कि निज़ाम ने भी एक बड़ा कदम उठाया। उसने क्या किया, अपने अर्धसैनिक बल, ठीक है, अपने अर्धसैनिक बलों को रवाना कर दिया और उनका काम क्या था कि वो जाकर उस आंदोलन को दबाए, ठीक है, वहाँ के लोगों को मारे पीटे, ठीक है। तो उन अर्धसैनिक बलों को क्या कहा गया, रज़ाकार, ठीक है, उन अर्धसैनिक बलों को क्या कहा गया, रज़ाकार। और रज़ाकार किसने भेजे थे, तो निज़ाम ने, ठीक है, निज़ाम ने अपने सैनिक को भेजे थे उस आंदोलन को दबाने के लिए और उन सैनिकों को कहते थे रज़ाकार, ठीक है। अब देखिए रज़ाकार जो थे वो बहुत अत्याचारी थे, ठीक है, बहुत बड़े अत्याचारी, ठीक है। इन्होंने गैर मुस्लिम लोगों को ख़ास तौर से अपना निशाना बनाया, यानी जो मुस्लिम नहीं थे इसके अलावा किसी भी धर्म से रिलेटेड थे उनको जो है ख़ास तौर से निशाना बनाया किसने, रज़ाकार ने, ठीक है। तो देखिए आपको समझ में आ रहा है, मैं एक बार फिर बताता हूँ। देखिए निज़ाम जो है वो हैदराबाद के शासक थे, तो क्या हुआ कि लोगों ने इसके शासन के खिलाफ ही आंदोलन करना शुरू कर दिया। तो क्या हुआ कि आंदोलन को दबाने के लिए शासक ने अपने सैनिक भेजे, ठीक है, और उस सैनिक को क्या कहा गया, रज़ाकार, ठीक है। रज़ाकार जो थे अत्याचारी थे, गैर मुसलमानों को ज़्यादा निशाना बनाया। उसके बाद देखिए कि फिर भारतीय सेना और रज़ाकार के बीच कुछ दिन तक संघर्ष चला, यानी जैसे ही देखा गया कि रज़ाकार जो कि निज़ाम के सैनिक थे उन्होंने लोगों को मारना पीटना शुरू कर दिया, तो भारतीय सरकार ने अपनी भारतीय सेना भेजी, ठीक है। और फिर क्या हुआ, भारत की सेना और रज़ाकार, ठीक है, यानी निज़ाम की सेना, ठीक है, और भारत सरकार की सेना, इन दोनों के बीच में संघर्ष हुआ, थोड़े बहुत लड़ाई झगड़े हुए। और उसके बाद क्या हुआ कि भारतीय सेना ने रज़ाकार पर काबू पा लिया, यानी उसको हरा दिया रज़ाकार को, ठीक है। और अंत में निज़ाम को आत्मसमर्पण करना पड़ा, सरेंडर करना पड़ा, ठीक है। और इस तरह से हैदराबाद जो है वो भारत में विलय हो गया, ठीक है, भारत में उसका विलय हो गया, यानी भारत में इसको शामिल कर लिया गया। क्यों? क्योंकि निज़ाम पर भी काबू पा लिया गया और उसके जो सैनिक थे रज़ाकार उन पर भी काबू पा लिया गया, ठीक है। एक बार आपको रिवाइज़ करवा देता हूँ। देखिए हैदराबाद बहुत बड़ी रियासत थी और हैदराबाद के जो शासक थे उसे कहते थे निज़ाम, ठीक है। निज़ाम चाहता था कि हैदराबाद आज़ाद रहे, ठीक है, यानी किसी भी देश में ना मिले, वो अलग से एक रियासत ही बना रहे ताकि निज़ाम जो उस पर शासन चला सके, ठीक है। फिर देखिए नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में यथास्थिति बहाल का समझौता किया, ठीक है। निज़ाम ने भारत सरकार से समझौता किया कि एक साल बाद बताएंगे आपको कि हम भारत में मिलना चाहते हैं या नहीं, ठीक है। उसके बाद देखिए जब एक साल के दौरान जो शासन चला ही रहे थे तभी महिलाओं, तेलंगाना के इलाके के किसान और अन्य लोगों ने क्या किया कि उस, उसके शासन के खिलाफ, निज़ाम के शासन के खिलाफ आंदोलन किया, ठीक है। इसमें पार्टियां भी थी, कम्युनिस्ट पार्टी और हैदराबाद की कांग्रेस, इन दोनों ने भी इस आंदोलन में लोगों का साथ दिया, ठीक है। उसके बाद देखिए कि निज़ाम ने क्या किया। फिर देखिए निज़ाम ने आंदोलन को दबाने के लिए, ठीक है, यानी लोगों को मारने पीटने के लिए अर्धसैनिक बल भेजे जिसे रज़ाकार कहा जाता था, ठीक है। और रज़ाकार बहुत अत्याचारी थे और उन्होंने गैर मुसलमानों को ज़्यादातर निशाने पे लिया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि जैसे ही देखा गया कि लोगों के साथ अत्याचार हो रहा है तो भारतीय सेना वहाँ पे भेजी गई। फिर रज़ाकार और भारतीय सेना के बीच जो है संघर्ष चला और अंत में भारतीय सेना जो है रज़ाकार पर काबू पा लेती है, यानी उसको कब्जे में ले लेती है। और उसके बाद अंत में निज़ाम को आत्मसमर्पण करना पड़ता है। कहने का मतलब ये है कि सरेंडर करना पड़ता है और इस तरह से हैदराबाद का विलय हो जाता है, ठीक है। तो देखिए मणिपुर के बारे में कि मणिपुर जो है ये भी एक रियासत हुआ करता था बहुत पहले, ठीक है, एक इस पे राजा का शासन हुआ करता था। तो किस तरह से अब भारत में शामिल हुआ देखिए, ठीक है। आज़ादी के कुछ दिन पहले ही, ठीक है, आज़ादी से कुछ दिन पहले ही मणिपुर को भारत में शामिल कर लिया गया, यानी आज़ादी से पहले ही मणिपुर भारत में शामिल हो गया। उसके बाद देखिए मणिपुर के शासक थे महाराजा बौद्ध चंद्र सिंह, तो ये पूछा जाता है। तो महाराजा बौद्ध चंद्र सिंह जो थे मणिपुर के शासक थे और उनको क्या किया गया, विलय पत्र पर हस्ताक्षर करने के लिए मना लिया गया, ठीक है, यानी उनको जो है राज़ी कर लिया गया कि वो विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर दे और अपने मणिपुर को जो है भारत में शामिल कर ले, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए उनको, उनके जो है हस्ताक्षर करवा लिए गए थे, ठीक है। उसके बाद देखिए कि इसके बदले में मणिपुर को विशेष अधिकार दिए गए, ठीक है, विशेष अधिकार यानी विशेष स्वायत्तता दी गई, कुछ अधिकार दिए गए, ठीक है, कुछ कंडीशंस पे जो है इसको शामिल कर लिया गया भारत में, ठीक। तो यहाँ तक बात क्लियर है। अब देखिए आगे, अब देखिए कि जनमत के दबाव में आकर राजा ने चुनाव करवाया, जिसके बाद मणिपुर में संवैधानिक राजतंत्र कायम हुआ। यानी कि लोगों के दबाव में आकर, ठीक है, उनका जो है जनता का जो है मत था, उनके वोट थे, ठीक है, कि वो भी चाहते थे कि यहाँ चुनाव हो, ठीक है। तो जनमत के दबाव में आकर राजा ने क्या किया, चुनाव करवाए, जिसके बाद मणिपुर में क्या हुआ, संवैधानिक राजतंत्र कायम हुआ। यानी कि वहाँ चुनाव हुए और चुनाव के जरिए जो है वहाँ पर सरकार चुनी गई, यानी कि राजा का भी शासन था और साथ ही साथ वहाँ पर चुनाव हुए, तो वहाँ चुनाव के जरिए भी सरकार आई, ठीक है। तो इस तरह से राजा का भी शासन और वहाँ पर नेताओं का भी शासन था। तो इस तरह से क्या हुआ, जनमत के दबाव में आकर राजा ने चुनाव करवाया और इस तरह से बाद में मणिपुर में संवैधानिक राजतंत्र कायम हुआ, ठीक। उसके बाद देखिए कि मणिपुर पहला राज्य है जहाँ सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार को अपनाया गया, ठीक है। यानी मणिपुर जो है वो पहला राज्य है जहाँ पर सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार यानी हर किसी को वोट देने का जो अधिकार है वो सबसे पहले अप्लाई कहाँ किया गया, तो मणिपुर में, ठीक है, आपको याद रखना ये।
उसके बाद देखिए, मणिपुर की विधानसभा को भारत में विलय से मतभेद था, ठीक है। यानी देखिए यहाँ दिक्कत क्या आ रही है, देखिए शुरू में तो सब कुछ ठीक था कि आज़ादी से पहले ही मान गए थे कि भारत में शामिल होंगे तो कर लिया गया, महाराजा बोधचंद्र सिंह ने हस्ताक्षर भी कर दिए, विशेष अधिकार दिए गए मणिपुर को, ठीक है, सब कुछ क्लियर है यहाँ पे। लेकिन आगे क्या हुआ कि मणिपुर की जो विधानसभा है उन्होंने क्या किया, भारत में विलय से मतभेद था उन्हें कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। मणिपुर के जो विधानसभा है उनका मानना था कि ये जो है राजा पर दबाव डाला गया कि वो भारत में शामिल हो जाए, ठीक है। तो इस चीज़ को लेकर मणिपुर की विधानसभा नाराज़ थी, तो बात यहाँ पे आके पहुँचती है। तो मणिपुर की विधानसभा को मतभेद था, ठीक है, कि भारत में इसका विलय हो गया। और उनका, उनकी नाराज़गी क्या थी, मणिपुर विधानसभा की नाराज़गी ये थी कि भारत सरकार ने मणिपुर विधानसभा से बिना सलाह किए मणिपुर को भारत में विलय कर लिया, यानी कि केवल राजा से पूछ लिया और हस्ताक्षर करवा लिए, लेकिन वहाँ की जो विधानसभा है उससे तो एक बार भी नहीं पूछा गया, ठीक है, कि इसको शामिल करना भी है या नहीं करना है, ठीक है। तो विधानसभा से नहीं पूछा गया, इसलिए विधानसभा जो है वो नाराज़ रही, ठीक है, जिसके कारण लोगों में नाराज़गी है, ठीक है। तो राज्य पुनर्गठन आयोग, ये भी सबसे ईजी टॉपिक है, ठीक है, और इससे एक एक मार्क्स के अक्सर पूछे जाते हैं। तो इस टॉपिक को पढ़ने से पहले आ, समय में थोड़ा पीछे चलते हैं 1920 में, ठीक है। अब देखिए 1920 में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में यह बात मान लिया गया कि राज्यों का जो पुनर्गठन है, यानी राज्यों का जो बनाना है, ठीक है, राज्यों को जैसे बनाएंगे तो किस आधार पे, भाषा के आधार पे बनाएंगे, ठीक है। तो ये बोला गया। ये कब तय हुआ, 1920 में नागपुर अधिवेशन में, ठीक है, ये याद रखना है। 1920 के कांग्रेस नागपुर अधिवेशन में यह बात मान लिया गया कि राज्य का जब भी निर्माण करेंगे तो भाषा के आधार पे, ठीक है, मराठी बोलने के लिए महाराष्ट्र, इस तरह से, ठीक है, गुजराती बोलने के लिए गुजरात, तो इस तरह से माना गया कि भाषा के आधार पे ही हम बनाएंगे राज्यों को, ऐसा मान लिया गया था। अब देखिए आ जाइए उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, ठीक है, आज़ादी के बाद, तो उसमें क्या हुआ देखिए, आज़ादी और बंटवारे के बाद नेताओं को चिंता हुई। क्यों हुई? क्योंकि देखिए आज़ादी जो हुई थी वो अनएक्सपेक्टेड था, यानी उसमें क्या था कि विभाजन हुआ था और हिंदू मुसलमान जो है वो आपस में लड़ पड़े थे, ठीक है। तो इस चीज़ की जो एक्सपेक्टेशन है, इस चीज़ की उम्मीद जो है किसी नेता को नहीं थी, ठीक है। तो इस चीज़ का डर बैठ गया और बंटवारे के दौरान जो हिंसक लड़ाइयाँ हुई थी इस चीज़ को लेकर नेता डरे हुए थे, ठीक है। तो इसलिए वो कह रहे थे कि अगर भाषा के आधार पर हम राज्य बनाएंगे तो अव्यवस्था फैल जाएगी और देश के टूटने का खतरा पैदा होगा, यानी कि अगर हम अलग-अलग भाषा के लिए अलग-अलग राज्य बना देंगे तो वो जो है इससे क्या होगा, अलगाववाद की भावना लोगों में उत्पन्न होगी, ठीक है, अलगाववाद अलग-अलग रहने की कोशिश करेंगे, ठीक है, यानी उनके बीच जो है अव्यवस्था फैल जाएगी, ठीक है। तो इस वजह से नेताओं को डर था कि अगर हमने भाषा के आधार पर राज्य बना दिए तो देश के टूटने का खतरा पैदा हो सकता है, ठीक है। तो ये डर होने लगा उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद।
अब देखिए इसीलिए फैसले को स्थगित कर दिया गया, यानी कि जो 1920 में बहुत पहले जो फैसला लिया था वो आज़ादी के बाद क्या किया गया, उसे रद्द कर दिया गया, एक तरह से स्थगित कर दिया गया, पोस्टपोन्ड कर दिया गया, ठीक है। बाद में इस पर विचार किया जाएगा, अभी के लिए स्थगित, ठीक है। उसके बाद देखिए आगे एक ऐसा समय आता है जब राज्य बनाने के लिए आंदोलन होते हैं कि हमारे लिए अलग से राज्य बनाया जाए, तब सरकार को और ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ता है कि कैसे बनाए, ठीक है। तो देखिए कि आंध्र आंदोलन, ठीक है, तो आंध्र आंदोलन की मांग थी कि मद्रास प्रांत के तेलुगु भाषी इलाके को अलग करके एक नया राज्य आंध्र प्रदेश बनाया जाए। यानी देखिए मद्रास उस समय बहुत बड़ा था, तो आंध्र आंदोलन की बस इतनी मांग थी कि वो चाहते थे कि जो जो लोग तेलुगु भाषा बोलते हैं उनके लिए अलग से आंध्र प्रदेश बना दे। तो देखिए कि इस आंदोलन में कांग्रेस के नेता और दिग्गज गांधीवादी श्री रामुलु थे, ठीक है, यानी पोट्टी श्री रामुलु, इनका पूरा नाम था पोट्टी श्री रामुलु। तो ये जो है अनिश्चित काल के लिए भूख हड़ताल पर बैठ जाते हैं, यही चाहते थे कि आंध्र प्रदेश जो है बने। तो इस चीज़ के लिए क्या किया इन्होंने, भूख हड़ताल पे बैठ गए, और वो भी छप्पन दिनों के लिए, ठीक है। तो इस भूख हड़ताल में उनकी मृत्यु हो गई थी और जिस कारण आंध्र प्रदेश में जगह जगह हिंसक घटनाएं हुई। यानी देखिए कि एक दिग्गजवादी नेता जो है भूख हड़ताल पे बैठते हैं और उनकी मांग ये थी कि आंध्र प्रदेश बनाया जाए, ठीक है, आंध्र प्रदेश अलग से राज्य बनाया जाए, लेकिन सरकार उस समय जो है कोई भी फैसला लेने से डर रही थी, ठीक है। तो क्या हुआ कि जैसे ही श्री रामुलु की मृत्यु हुई उसके बाद आंध्र प्रदेश की जो मांग थी वो और भी ज़्यादा प्रबल हो उठी और लोगों ने जो है झगड़े करने शुरू कर दिया, लड़ाई झगड़ा शुरू कर दिया, ठीक है, हिंसक घटनाएं होने लगी, ठीक है, क्योंकि उनके नेता जो हैं वो भूख हड़ताल के ज़रिए मारे गए, ठीक है। फिर देखिए कि आखिरकार उन्नीस सौ बावन के दिसंबर में प्रधानमंत्री ने, ठीक है, यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आंध्र प्रदेश नाम से अलग राज्य बनाने की घोषणा कर दी, ठीक है। यानी इतनी ज़्यादा प्रबल मांग हो चुकी थी, बहुत ज़्यादा विरोध प्रदर्शन होने लगे थे, उस वजह से क्या हुआ, आंध्र प्रदेश की जो मांग है वो मान लिया गया और ये कह दिया गया कि आंध्र प्रदेश बनेगा, ठीक है। तो उन्नीस सौ तिरपन में क्या हुआ इसके लिए कि राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना हुई। ये एक आयोग है, इसका काम होगा नए नए राज्यों का बनाना, ठीक है, कि कौन बनाएगा नए राज्य, तो राज्य पुनर्गठन आयोग। इसकी स्थापना कब हुई, उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है। इस आयोग का काम था राज्यों का पुनर्गठन करना और उसके सीमाओं का निर्धारण करना, ठीक है। यानी कि राज्य जो है, नए नए राज्य कौन बनाएगा, तो राज्य पुनर्गठन आयोग, और इसके सीमाओं का निर्धारण कौन करेगा, तो राज्य पुनर्गठन आयोग। यानी राज्य की जो सीमा होती है उसकी जो बॉर्डर है एक तरह से, उसका निर्धारण कौन करेगा, राज्य पुनर्गठन आयोग, ठीक है। उसके बाद देखिए कि उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन अधिनियम पास हुआ, ठीक है। उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन अधिनियम पास हुआ और इस अधिनियम के आधार पर चौदह राज्य और छः केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए, ठीक है। यानी उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना हुई और इस आयोग ने अधिनियम पास किया उन्नीस सौ छप्पन में, और इसके ज़रिए क्या हुआ कि चौदह राज्य बनाए गए, ठीक है, और छः केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। एक ही बार में सारा काम निपटा दिया गया। उसके बाद धीरे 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 नए नए राज्यों की मांग उठी, तो उस अनुसार जो है राज्य पुनर्गठन आयोग ने नए नए राज्यों का निर्माण किया। तो उम्मीद है आपको ये जो है राज्य पुनर्गठन आयोग की कहानी समझ में आ गई होगी।
अगर आपको ये टॉपिक फिर से अच्छे से समझना है तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए और अच्छे से देखिए फोकस के साथ, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें, मैं बार बार बोलता हूँ शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके एग्ज़ाम की प्रिपरेशन आसान हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.